हेलो गायज, गोड मोर्लिंग के त्यानल, आज हम कोशन करने वाले हैं, write the period place and place value, हमार पास एक नंबर है, तो हमें 8 का period place and place value पता करनी है कि कितनी होगी, तो मैं आपको एक easy पेले table बनाके दिखाते हूं, जैसे 1 10 100 हमारा 4 कौन से नंबर पर है 1s पर ठीक है यह 1s के लिएन में है 2 कौन से पर है 10s पर 6 कौन से पर है 100 पर तो यह तीनों नंबर्स किस पीरिड में आते हैं यह तीनों नंबर्स जो होते हैं वो 1s के पीरिड में आते हैं तो इसका period क्या हो गया, once, उसके बाद क्या होता है, thousand, फिर आता है ten thousand, यह जो number आते हैं कि कौन से period में आते है, thousands, इसके बाद होता है, lakh, फिर है ten lakh, इन पे आने वाले numbers का period क्या होगा, lakh, ओके, तो अब eight कोन से number पे है, thousand number पे है, तो इसका, eight का period क्या हो गया, thousand, eight का period क्या हुआ, thousand, आप हमें का लिखा रहा है, place, eight का place क्या है, obviously thousand पे है, यह है place, तो eight कौन से place पे है, thousand पे, okay, अब place value, eight की place value क्या है, place value, okay, तो eight के बाद क्या है, eight क्या है, thousand ना, last के इतने भी digit है, यह हो गया, zero, मतब eight thousand, तो हमने हाँ पे लिख दिया, eight thousand, इतरे से हम, एक डिजिट की period, place and place value निकालेंगे, with the help of this table, okay, and the next question is, three, zero, यानि की 30,952, इसमें आपको zero की period, place and place value बताने है, इसका answer आप मुझे comment box में लिखके बताईए, fast, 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 quick, और आपको यह table की help चाहिए, तो आप यह देख सकते हैं, let's see, कितने लोग इसका साई answer देते हैं,